Hi friends, welcome back to your favourite channel Udcra. तो आज जो मैच हम कवर करने वाले हैं वो है पीएसएल का अगला मैच जो कि खेला जाएगा Multan Sultans and Quetta Gladiators के बीच में। तो फ्रेंड्स, मुल्तान सुल्तान की बात की जाए तो ये लोग अपना लास्ट मैच हार के आ रहे हैं अगेंस्ट लाहौर कलंदर्स। सिर्फ एक रन से हारे, काफ़ी क्लोज मैच था और क्वेटा ग्लैडिएटर्स का ये पहला मैच होने वाला है। तो थोड़ा लाइनअप के बारे में कंफ्यूजन रहेगा, कल भी थोड़ा कंफ्यूजन था, तो ये हमें देखना होगा लास्ट मोमेंट पे, क्योंकि कई ऑप्शंस हैं ओपनिंग के लिए, मिडिल ऑर्डर के लिए, तो ये चीज़ें लाइनअप्स आने के बाद क्लियर होती जाएंगी। तो प्लीज़ आप लोग टेलीग्राम चैनल पे ज़रूर जुड़ जाइएगा हमारे साथ, क्योंकि फाइनल अपडेट्स आपको वहीं पर मिलेंगी। उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। बात की जाए पिच की, तो ये पिच बैटिंग फ्रेंडली है और पेसर्स को हेल्प करती है। और आप स्टैट्स देख सकते हैं, एवरेज स्कोर फर्स्ट इनिंग का जो है वो 193 है, टोटल एवरेज स्कोर 186 है। टॉस विनर्स 60% मैचेस में बैट फर्स्ट को ऑप्ट करते हैं और 80% मैचेस बैटिंग फर्स्ट वाली Team ही जीतती है इस वेन्यू पर। लास्ट मैच में भी हमने देखा जब लाहौर कलंदर्स और मुल्तान सुल्तान्स के बीच में मैच हुआ तो फास्ट बॉलर्स को ही ज़्यादा असिस्टेंट मिली, तो क्लियरली बैटिंग फ्रेंडली है एंड पेसर्स को हेल्प है। तो आइए अब लाइनअप्स देख लेते हैं। पहले देख लेते हैं मुल्तान सुल्तान्स का लाइनअप। तो ओपनिंग करेंगे मसूद, शान मसूद एंड मोहम्मद रिजवान, जो कि कैप्टन भी हैं और विकेट कीपर भी हैं मुल्तान सुल्तान्स के। और I think ये दोनों ही इंपॉर्टेंट होंगे because Masood भी एक अच्छे टेक्निकल बैट्समैन हैं, अच्छे रन बनाते हैं, टिक कर खेलते हैं, इनिंग्स को एंकर करते हैं। वहीं रिजवान की बात की जाए तो ये तो टॉप टॉप स्कोरर रहते हैं जनरली, इनके मोस्ट रन्स रहते हैं टूर्नामेंट में और अच्छे कैप्टन ऑप्शन है ये, तो इनको भी हम 100% पिक करेंगे अपनी Team में। Then one down Miller आए थे लास्ट मैच में, तो I think Miller and Usman Khan ये दोनों अपनी पोजीशन चेंज कर सकते हैं, because अगर जल्दी विकेट गिरा तो हो सकता है कि उस्मान खान आए, या फिर ये भी हो सकता है कि मिलर ही आए, क्योंकि मिलर एक अच्छे हार्ड हिटर हैं और बहुत ही अच्छे फॉर्म में भी चल रहे हैं, तो ये चीज़ हमें देखनी होगी। बाकी दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं, उस्मान खान भी अच्छे बैट्समैन हैं एंड मिलर के बारे में तो हम सब जानते ही हैं। पोलार्ड की बात की जाए तो पोलार्ड अच्छे हिटर हैं, बट अगर फोर्थ पे आते हैं then तो ये अच्छे पिक हैं, अदरवाइज़ अगर ये फोर्थ के बाद आते हैं तो उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे, तो ये हमें देखना होगा। Then आपको दिख रहे हैं खुशदिल शाह, जो कि अपने करियर की बेस्ट फॉर्म में चल रहे हैं, विकेट्स ले रहे हैं, रन्स बना रहे हैं, अच्छी हिटिंग कर लेते हैं एंड में आके, तो एक I think काफ़ी सेफ़ पिक रहेंगे आज के मैच के लिए ये। Then Usman Mir की बात की जाए तो ये भी एक अच्छे लेग स्पिनर हैं, बट मैं इनको अभी पिक नहीं करूँगा, थोड़ा सा और मैं देखूँगा इनका क्या परफॉर्मेंस रहता है आगे टूर्नामेंट में, उसके बाद हम डिसाइड करेंगे इन्हें पिक करना है या नहीं करना है। अकील हुसैन अगेन एक डिपेंडेबल प्लेयर, रन भी बना देते हैं बैट से और स्पिन अप लाइन और लेंथ इनकी अच्छी रहती है। अगर सेकंड इनिंग में इनकी बॉलिंग आती है तो ही एक और भी बेटर पिक हो जाएंगे, because second inning में जब बैट्समैन पे प्रेशर होता है रन बनाने का तो ये विकेट निकाल सकते हैं, तो इनका भी ध्यान रखिएगा। Then आगे बात करते हैं समीन गुल की। तो समीन गुल ने कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया लास्ट मैच में, विकेट एक भी नहीं मिला इन्हें, इकतालीस रन दिए इन्होंने और बैटिंग नहीं आई इनकी। तो उससे पहले भी ये डोमेस्टिक लिस्ट ए मैचेस ही खेले हैं और उसमें भी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, तो अभी के लिए इन्हें ड्रॉप करके ही चलेंगे हम। नेक्स्ट है दहानी, और इनके बारे में न्यूज़ आ रही है कि ये इंजर्ड हो गए हैं, तो ये आज का मैच स्टार्ट नहीं करेंगे। तो ऑब्वियसली एक बड़ा लॉस है फॉर मुल्तान सुल्तान, because ये इनके मेन डेथ बॉलर थे और इनफैक्ट मेन बॉलर थे इनके ये, तो काफ़ी बड़ा लॉस होगा ये मुल्तान सुल्तान्स के लिए। तो आज ऐसा हो सकता है कि दहानी की जगह इलियास को चांस दिया जाए। इलियास का जो डोमेस्टिक परफॉर्मेंस है रिसेंटली वो अच्छा है, विकेट टेकर हैं ये, तो I think ये एक अच्छे पंट पिक रह सकते हैं आज के मैच के लिए। अब बात कर लेते हैं क्वेटा ग्लैडिएटर्स के लाइनअप की। तो इनका प्रोबेबल लाइनअप कुछ इस तरीके से रह सकता है, ठीक है। ओपनिंग करेंगे Jason Roy and Martin Guptill, then one down one down आ सकते हैं Abdul Wahid Bangalzai, then second down रहेंगे उमर अकमल जो कि एक अच्छे टी ट्वेंटी के प्लेयर हैं, then Sarfaraz Ahmad जो कि बहुत ही अमेजिंग फॉर्म में से आ रहे हैं टेस्ट मैचेस में। I think लगातार तीन टेस्ट मैचेस में, I mean दो में तो न्यूजीलैंड के खिलाफ मारी थी और उससे पहले एक डोमेस्टिक में खेला था उसमें भी उनकी सेंचुरी थी, तो बहुत ही अमेजिंग फॉर्म में है। Iftikhar Ahmed again in a very good form, इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है रिसेंटली। मोहम्मद नवाज़ हमेशा से ही अच्छे स्पिनर हैं, हिटिंग करते हैं, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन हैं, इंपॉर्टेंट होते हैं। Wanindu Hasaranga again world class spinner, batting भी कर लेते हैं। Then Umaid Asif एक अच्छे यंगस्टर हैं, टैलेंटेड हैं काफ़ी। Mohammad Hasnain, Naseem Shah very good fast bowlers from Pakistan international team. तो यहाँ से कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं? देखिए जेसन रॉय की बात की जाए तो फॉर्म तो उतना अच्छा नहीं है, बट क्योंकि पिच काफ़ी बैटिंग फ्रेंडली है और बाउंस अच्छा है तो ऐसी पिचेस पे ये अच्छा खेलते हैं। ये जनरली स्लो पिचेस पे अच्छा नहीं खेल पाते हैं, तो I think आज के मैच में आप इन्हें पिक कर सकते हैं। He can be a good pick, क्योंकि अगर रन बनाए तो ये बहुत तेज़ी से बनाते हैं, very you know hard hitting batsman और काफ़ी अच्छा स्ट्राइक रेट रहता है इनका। Then Martin Guptill की बात की जाए, अगेन वेरी बैड फॉर्म में चल रहे हैं ये, काफ़ी ख़राब फॉर्म है इनका recently, but again he is a hitter और अगर बीस पच्चीस बॉल खेल जाते हैं तो अच्छे खासे रन बना देते हैं, तो again a very good option.
Then बंगलजाई की बात की जाए तो प्लेयर तो अच्छे हैं, बट मैं इनको अपनी Team में अभी पिक नहीं करूंगा, पहले देखते हैं इनका क्या परफॉर्मेंस रहता है। Then Umar Akmal की बात की जाए तो again very good T twenty player, उतना अच्छा तो परफॉर्मेंस नहीं है रिसेंटली। जनरली इन्होंने डोमेस्टिक मैचेस ही खेले हैं, लिस्ट ए मैचेस, तो परफॉर्मेंस तो उतना कुछ खास नहीं है, but still he is a very good player, attacking player हैं, तेज़ी से रन बनाते हैं, तो इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं। सरफराज अहमद वेरी डिपेंडेबल, बस इनके साथ प्रॉब्लम ये है कि इनका बैटिंग जो बैटिंग ऑर्डर जो है वो काफ़ी नीचे है। अगर इस पोजीशन पे आए तो ये इंपॉर्टेंट पिक नहीं रहेंगे, because then इनको ज़्यादा बॉल्स नहीं बची होंगी खेलने के लिए और ये उतना तेज़ी से रन नहीं भी बनाते हैं, इन्हें थोड़ा टाइम लगता है। ये रन्स I mean ये थोड़ा सा उस टाइप के प्लेयर हैं जो इक्का दुक्का करके रन बनाते हैं और बीच में बाउंड्री निकालते हैं। Then Iftikhar Ahmed important player, but again batting order काफ़ी लो है, तो बैटिंग फर्स्ट आती है तब तो इन्हें पिक किया जा सकता है। एक प्रॉब्लम इनके साथ ये है कि ये बॉलिंग भी करा सकते हैं और अगर ये बॉलिंग में एक दो विकेट ले गए और बैटिंग में दस पंद्रह रन बना गए तो ये अपना काम कर जाएंगे और फॉर्म इनका काफ़ी अच्छा है, तो I think इनको ड्रॉप करना थोड़ा रिस्की रहेगा। Then Mohammad Nawaz again very good spinner, very good batsman, hard hitter, इनको भी ड्रॉप करना काफ़ी रिस्की होगा। वनिंदु हसरंगा कैप्टन वाइस कैप्टनसी के best option, very good spinner, batting भी कर लेते हैं। उमैद आसिफ यंगस्टर हैं, प्लेयर अच्छे हैं, अच्छा इनका रिसेंटली परफॉर्मेंसेज है जो इनके डोमेस्टिक कप्स में। Hasnain Naseem Shah very good bowler, Naseem Shah अच्छे विकेट टेकर हैं, डेथ में बॉलिंग कराएंगे तो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो ये सब प्लेयर्स इंपॉर्टेंट हैं फ्रॉम क्वेटा ग्लैडिएटर्स। अब अपनी Team बना लेते हैं एक बार हेड टू हेड के लिए। तो आइए बैट बॉल खोल लेते हैं, यहीं पर खेलेंगे हम। कल भी हमने यहीं पर अपने सारे मैचेस खेले, मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ क्या परफॉर्मेंस रहा था। ये देखिए कराची किंग्स वर्सेस पेशावर ज़ालमी, मैंने हेड टू हेड ज्वाइन किया था एक five one nine five one nine nine वाला, इसमें भी मेरी विनिंग हुई। आप पॉइंट डिफरेंस देख सकते हैं कितना ज़्यादा है, ठीक है। तो क्लियर विन हुआ अपना, ईजी विन हुआ। Then मैंने थ्री मेंबर्स भी ज्वाइन किए थे कुछ थाउजेंड वाले, फिफ्टीन हंड्रेड, टू थाउजेंड, सब में विन हुआ। इसमें थोड़ा सा क्लोज रहा, बाकी तो सारे ईजी ही रहे। ये देखिए कितना गैप है, six thirty six, eight hundred two, आप देख सकते हैं कितना डिफरेंस है, ठीक है। इसी तरीके से आप नीचे आएंगे तो वन थाउजेंड वाले में भी मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए six fifty eight, four fifty nine और मेरे एट हंड्रेड टू, ठीक है। तो ईजी विन हुआ। इसमें भी देख लेते हैं, देखिए फाइव एट्टी एट और कहाँ आठ सौ दो, तो अच्छी विनिंग हुई हमारी कल। आज भी कोशिश करेंगे कि आज भी हमारी अच्छी विनिंग हो। तो आइए Team बना लेते हैं एक बार। तो एक बार खोल लेते हैं, होम पे जाते हैं and Multan Sultans versus Quetta Gladiators, यहाँ पर my team खोलते हैं। अब सबसे पहले आता है विकेट कीपरिंग सेक्शन। यहाँ पर तीन ऑप्शंस हैं और मुझे तीनों ही अच्छे लग रहे हैं। मोहम्मद रिजवान तो I think सबकी Team में रहेंगे, तो इन्हें तो इनके बारे में सोचने का कोई ऑप्शन है ही नहीं, कैप्टन वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन है ये। सरफराज अहमद, उमरान अकमल, उमर अकमल सॉरी, ये दोनों अच्छे हैं। उमर अकमल को आप पिक कर सकते हैं, बट सरफराज अहमद जैसा मैंने कहा इनका बैटिंग ऑर्डर जो है अगर वो उतना ही लो रहा तो ये उतने इंपॉर्टेंट पिक नहीं होंगे। उमर अकमल को आप पिक कर सकते हैं, बट अभी के लिए मैं इन्हें थोड़ा सा साइड में रख रहा हूँ, बाद में सोचूंगा इनके बारे में। देन आपको देखेंगे कायरन पोलार्ड, तो कायरन पोलार्ड अच्छे हिटर हैं, बट थोड़ा सा प्रॉब्लम ये है कि इनका भी बैटिंग ऑर्डर थोड़ा लो है, तो अभी के लिए मैं इनको पिक नहीं कर रहा हूँ, बाद में लाइनअप्स आने के बाद देखते हैं क्या रहता है। David Miller is a must pick, हो सकता है ये आज भी वन डाउन आए, और अगर वन डाउन आते हैं तो आप जानते हैं बैटिंग पिच है, कितनी तबाही मचा सकते हैं। बाउंसी पिचेस पे खेलने का इन्हें ऑब्वियसली एक्सपीरियंस है ही, क्योंकि साउथ अफ्रीका से आते हैं, तो पिच में बाउंस है वो तो इन्हें हेल्प ही करेगा। Then Shan Masood also a very technical batsman, पच्चीस तीस रन आपको आराम से बना के दे सकते हैं, ये टिक कर खेलते हैं। देन बात करें फ्रॉम क्वेटा ग्लैडिएटर्स, तो आपको देखेंगे इफ्तिकार अहमद। इफ्तिकार अहमद को आई थिंक हमें पिक करना पड़ेगा क्योंकि ये बॉलिंग भी कराएंगे और इन्हें विकेट्स मिल सकते हैं, फॉर्म भी इनका बहुत अच्छा चल रहा है इस वक्त। Then Martin Guptill, Jason Roy, ये दो इंपॉर्टेंट पिक है, जैसे मैंने बताया आपको हिटर हैं, फ्लैमबॉयंट प्लेयर्स हैं, तेज़ी से रन बनाते हैं, ठीक है। देन बंगलजाई की बात की जाए तो बंगलजाई मुझे उतने इंपॉर्टेंट नहीं लग रहे हैं, हो सकता है रन बना जाए, बट I don't know, जितना लिस्ट करियर से मैंने इनका रिकॉर्ड देखा मुझे कुछ बहुत खास तो नहीं लगा, ठीक है। अब आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में आपको दिखेंगे मुल्तान में खुशदिल शाह, इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, बॉलिंग कराएंगे, बैटिंग में अच्छे हिटर हैं, तो आई थिंक इन्हें पिक करना ज़रूरी है। देन क्वेटा ग्लैडिएटर्स में Wanindu Hasaranga and Nawaz are no brainers, इन्हें तो पिक करना ही है, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन में आते हैं। बॉलिंग सेक्शन में अकील हुसैन अच्छे पिक होंगे, इन्हें मैं पिक करूँगा, स्पेशली अगर सेकंड बॉलिंग आती है इनकी तो ये और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। दहानी नहीं खेलेंगे तो एहसानुल्लाह एंड इलियास खेल सकते हैं और फिर वो लोग डेथ बॉलिंग भी कराएंगे, तो आई थिंक इनमें से किसी एक को हम पिक कर सकते हैं। अब क्वेटा ग्लैडिएटर्स की बात करें तो नसीम शाह को बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना है, बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, अच्छे विकेट टेकर हैं ये, तो विकेट्स लेके जा सकते हैं, डेथ में बॉलिंग कराएंगे। तो दोस्तों ये नौ प्लेयर्स का सिलेक्शन हो चुका है। अब एक प्लेयर अभी क्वेटा ग्लैडिएटर्स ने अपने स्क्वाड में और ऐड किए हैं जो कि हैं मोहम्मद हफीज़, जो कि 42 इयर्स के हो चुके हैं, but I think one of the best players in Pakistan, spin bowling कराते हैं, बैटिंग तो डिपेंडेबल हैं ही, तो अगर वो खेलते हैं तो मैं उनको ज़रूर पिक करूँगा। अभी आई थिंक यहाँ पर ऐड नहीं हुए हैं वो, तो देख लेते हैं लाइनअप्स आने के बाद अगर वो होते हैं और यहाँ पर ऐड होते हैं तो हम उन्हें ज़रूर पिक करेंगे अपनी टीम में, ठीक है। मोहम्मद हफीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं।
तो दोस्तों लास्ट के दो प्लेयर्स अब हमारे कौन से होंगे? देखिए बैटिंग में आपके पास ऑप्शन है फ्रॉम क्वेटा ग्लैडिएटर्स, आप रॉय को पिक कर सकते हैं या आप गप्टिल को पिक कर सकते हैं। मैं अभी के लिए रॉय के साथ जा रहा हूँ। एंड बॉलिंग की बात की जाए तो एक बॉलर हमें पिक करना है, तो मैं पिक करूँगा एहसानुल्लाह को। लास्ट मैच में ये दो विकेट लेकर गए, डेथ में बॉलिंग कराएंगे तो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, स्पेशली दहानी नहीं होंगे तो इन पर ज़्यादा जिम्मेदारी रहेगी। तो अभी के लिए जो मेरी Team है वो कुछ इस तरीके से दिख रही है। अब बात कर लेते हैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की। तो कैप्टन ऑप्शंस आपके पास क्या क्या हैं? देखिए रिजवान सबसे सेफ़ ऑप्शन है कैप्टनसी के, देन मिलर हैं, अगर वन डाउन आते हैं तो बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो जाएंगे, ठीक है। और Hasaranga again very dependable, wickets ले सकते हैं। अगर पहली बॉलिंग आती है तो, तो बहुत, I mean second bowling आती है तो काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक, क्योंकि कई बार इन्हें डेथ में भी बॉलिंग कराई जाती है। और देन आप नवाज़ को भी बना सकते हैं, अगर नवाज़ को ऊपर बैटिंग करने भेजा गया एंड बॉलिंग तो ये करेंगे ही सेकेंड इनिंग्स में, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। तो मैं अभी के लिए रिजवान को अपना कैप्टन बना रहा हूँ और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ मैं अपना वनिंदु हसरंगा को। तो मेरी Team कुछ इस तरीके से दिखेगी। और फाइनल अपडेट्स दोस्तों जो भी होंगी वो आपको टेलीग्राम पे बता दिया जाएगा लाइनअप्स आने के बाद, तो प्लीज़ हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं। और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है और वहाँ पर आपको दिखाई देगा एक बेल आइकन। बेल आइकन के पास आपको सब्सक्राइब लिखा हुआ दिखाई देगा। मैं आपको बता देता हूँ एग्जैक्टली यहाँ पर, ठीक है, सब्सक्राइब लिखा हुआ दिखाई देगा, तो उसे प्रेस करें। उसे प्रेस करने के बाद आप बेल आइकन में जाकर नोटिफिकेशंस को ऑल कर दें। और हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको बेल आइकन के जस्ट ऊपर मोड़ दिखाई देगा, उसे प्रेस करें। देन आपको join our official Telegram channel दिखाई देगा, इसके बराबर से मोर दिखाई देगा, उसे प्रेस करें, आपको लिंक दिख जाएगा। उस लिंक के थ्रू आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं। डायरेक्ट सर्च करके ना जुड़ें, इस लिंक के थ्रू ही जुड़ें। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।